सो हाय एवरीवन, आप सबका फिर से एक नई video पे स्वागत है। दोस्तों आज की वीडियो बेसिकली उन लोगों के लिए जिसका bank of india में अकाउंट है। और दोस्तों bank of india का BOI mobile banking अगर आप यूज करते हैं तो उसमें दोस्तों आप यूपीआई Registration कैसे कर सकते हैं और दोस्तों UPI Registration करने के बाद आप UPI ID के थ्रू किसी को पैसा कैसे ट्रांसफ़र कर सकते हैं, क्यूआर कोड स्कैन करके कैसे पैसा ट्रांसफ़र कर सकते हैं और दोस्तों UPI Registration करने के बाद आप किसी को भी बैंक अकाउंट में डायरेक्ट पैसा कैसे ट्रांसफ़र कर सकते हैं, मैं सब चीज़ इस video में complete process step by step बिल्कुल नए तरीके से मैं आपको इस video में बताने वाला हूं। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों सबसे पहले करना क्या है, BOI mobile banking को आपको ओपन कर लेना है। उसके बाद यूजर आईडी या कस्टमर आईडी आपको डाल देना है। उसके बाद लॉगिन पिन आपको डाल देना है जो सिक्स डिजिट का होता है। उसके बाद दोस्तों नीचे में देखिए लॉगिन का ऑप्शन दिखाई देगा, लॉगिन पे आपको सिंपली क्लिक कर देना है। यूजर आईडी और पासवर्ड डालकर नीचे में लॉगिन का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, लॉगिन पे आप सिंपली क्लिक करेंगे। जैसे ही दोस्तों आप लॉगिन पे क्लिक करेंगे आप BOI mobile banking यानी कि bank of india का mobile banking में लॉगिन हो जाएंगे। जैसा कि दोस्तों लॉगिन होने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस शो करेगा। दोस्तों आपको करना क्या है, यहाँ पे आपको UPI Registration करना है bank of india के mobile banking में। तो दोस्तों यहाँ पे करना क्या है, यहाँ पे देखिए एक ऑप्शन दिखाई देगा यूपीआई का, तो इस यूपीआई के ऑप्शन पे आपको सिंपली क्लिक कर देना है। जैसे दोस्तों क्लिक करेंगे यहाँ पे कुछ देर प्रोसेसिंग लेगा तो आपको थोड़ा वेट करना है, आपको घबराने की जरूरत नहीं। ऑटोमेटिक यहाँ पे कुछ स्लो है तो आपको यहाँ पे ऑटोमेटिक ये दूसरा इंटरफेस यहाँ पे ला के दे देगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पे यूपीआई पे क्लिक किया। अब दोस्तों यहाँ पे आपको इस तरह का इंटरफेस आ गया। यहाँ पे देखो दोस्तों I accept एक यहाँ पे चेक, चेक बॉक्स बना हुआ है, इस पर आप क्लिक करेंगे। जैसे दोस्तों उस चेक बॉक्स पे क्लिक करेंगे उसका सेंड एसएमएस का ऑप्शन दिखाई देगा, सेंड एसएमएस पे आप क्लिक करेंगे। उसके बाद दोस्तों आपके bank of india में जो भी मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड होगा वो मोबाइल नंबर आपका कौन सा सिम में लगा हुआ है, वन में या टू में, उसको आप सेलेक्ट करेंगे। जैसा कि दोस्तों मेरा यहाँ पे वन में लगा हुआ है तो मैं वन को क्लिक करता हूँ, आपका जिसमें भी लगा होगा यहाँ पे आपको उसको सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर ओटीपी जाएगा, यहाँ पर आपका ऑटोमेटिक ओटीपी ले लिया जाएगा और ऑटोमेटिक दूसरा इंटरफेस आ जाएगा। ठीक है, अब दोस्तों यहाँ पे आपका नाम आ जाएगा। जैसा कि दोस्तों मेरे यहाँ पे फर्स्ट नेम और लास्ट नेम आ चुका है। अब दोस्तों यहाँ पे मुझे बोल रहा है कि ईमेल आईडी यहाँ पे ऐड कीजिए, तो दोस्तों मेरा bank of india में ईमेल आईडी ऐड नहीं है, तो मैं यहाँ पे दोस्तों क्या करूँगा, सबसे पहले एक ईमेल आईडी डाल देता हूँ। जो ईमेल आईडी मैं bank of india में देना चाहता हूँ यहाँ पे मैं डाल दिया हूँ। अब दोस्तों आपको करना क्या है, नीचे में प्रोसीड का ऑप्शन दिखाई देगा, प्रोसीड पे आपको सिंपली क्लिक कर देना है। ठीक है दोस्तों, यहाँ पे अगर ईमेल आईडी आपका पहले से होगा तो दोस्तों आपको देने की जरूरत नहीं, आपको सिंपली प्रोसीड पे क्लिक करना। अगर नहीं है तो ईमेल आईडी डालकर नीचे में प्रोसीड का ऑप्शन दिखाई देगा, प्रोसीड पे आपको सिंपली क्लिक कर देना है। जैसे ही दोस्तों प्रोसीड पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे बोल रहा है कि सेट एप्लीकेशन पिन, तो दोस्तों यहाँ पे आपको फोर डिजिट का एप्लीकेशन पिन बनाना पड़ेगा, जो अपने मर्जी के हिसाब से फोर डिजिट का एप्लीकेशन पिन आप बनाना चाहते हैं, जो आपको याद रहे वो आपको बना लेना है। उसके बाद दोस्तों कंफर्म एप्लीकेशन पिन में वही पिन आपको फोर डिजिट का जो बनाएंगे वही आपको डाल देना है। तो चलिए दोस्तों मैं यहाँ पर अपना फोर डिजिट का एप्लीकेशन पिन बना लेता हूँ, सेट कर लेता हूँ। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे नीचे में देखिए सबमिट का ऑप्शन दिखाई देगा, सिंपली इस सबमिट के ऑप्शन पे आपको सिंपली क्लिक कर देना है। यहाँ पे फोर डिजिट का जैसे ही एप्लीकेशन पिन आप बनाएंगे उसके बाद सबमिट पे आप क्लिक करेंगे, उसके बाद दोस्तों आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पे कॉन्ग्रेचुलेसन का मैसेज आ चुका है, यहाँ पे आप देख सकते हैं मेरे मोबाइल नंबर पे भी मैसेज आ चुका है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि बता रहा है कि congratulation you have successfully registered for bank of India UPI application. यहाँ पे दोस्तों आपका एप्लीकेशन पिन यहाँ पे सेट हो चुका है। अब दोस्तों आपको करना क्या है, यहाँ पे आपको ओके पे क्लिक करना है। यहाँ पे दोस्तों अभी आपका UPI ID नहीं बना है आपके bank of india के mobile banking में, आपको बनाना पड़ेगा। अब दोस्तों आपको यहाँ पे जो भी आप फोर डिजिट का यहाँ एप्लीकेशन पिन अभी जो आप बनाए थे वही आपको फोर डिजिट का एप्लीकेशन पिन यहाँ पे डाल देना है। उसके बाद दोस्तों आपके सामने कुछ अलग इंटरफेस आ जाएगा। चलिए दोस्तों मैं यहाँ पे यहाँ पे अपना एप्लीकेशन पिन डाल देता हूँ। जैसे दोस्तों मैं यहाँ पर एप्लीकेशन पिन डालूंगा आपके सामने कुछ अलग इंटरफेस आ जाएगा, यहाँ पे आप देख सकते हैं। अब दोस्तों आपको यहाँ पर अपने bank of india का जो BOI mobile banking है उसका UPI ID यहाँ पे UPI Registration हो गया है। अब दोस्तों आपको UPI ID बनाना पड़ेगा, ठीक है। तो दोस्तों UPI ID बनाने के लिए आपको करना क्या होगा, यहाँ पर दोस्तों एक ऑप्शन आपको दिखाई देगा यूपीआई मैंडेट। सबसे नीचे में आप देख सकते हैं यूपीआई मैंडेट का एक ऑप्शन आपको दिखाई दे रहा है। तो सिंपली आपको क्या करना है, यूपीआई मैंडेट के ऑप्शन पे आपको सिंपली क्लिक कर देना है। पर दोस्तों मैं आपको सही से दिखा देता हूँ, यहाँ पे देखिए एक ऑप्शन आपको दिखाई देगा यूपीआई मैंडेट का। तो दोस्तों आपको करना क्या है, इस यूपीआई मैंडेट के ऑप्शन पे सिंपली आपको क्लिक कर देना है। ऐसे ही आप उस पर क्लिक करेंगे आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा, क्रिएट UPI ID. तो यहाँ पे दोस्तों बोल रहा है कि नो UPI ID, तो सिंपली आपको ओके पे क्लिक करना। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे जो भी आप UPI ID बनाना चाहते हैं अपने मर्जी के हिसाब से वो बना लेंगे। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आप प्रोसीड का ऑप्शन दिखाई देगा नीचे में, इस पर आप क्लिक करेंगे। अगर दोस्तों जो भी आप UPI ID बनाएंगे वो अवेलेबल होगा तो यहाँ पे दिखाई देगा। अगर दोस्तों नहीं अवेलेबल होगा तो यहाँ पे बताया जाए कि ऑलरेडी ये UPI ID पहले से बना हुआ है, आप कुछ यूनिक यहाँ पे UPI ID बनाइए। तो दोस्तों आपको यूनिक UPI ID बनाना है अपने मर्जी के हिसाब से यहाँ पे आप बना सकते हैं। एग्जाम्पल के हिसाब से आपको मैं स्क्रीन पे दिखा रहा हूँ, इसी तरह से आपको यहाँ पे बना लेना है। तो दोस्तों यहाँ पे मैं एक UPI ID अपनी मर्जी के हिसाब से यहाँ पे डाल दिया हूँ। अब दोस्तों मैं प्रोसीड पे क्लिक करके यहाँ पे चेक करता हूँ कि मेरा यहाँ पे जो भी UPI ID मैं डाला हूँ वो UPI ID अवेलेबल है या नहीं। तो यहाँ पे प्रोसीड पे जैसे ही मैंने क्लिक किया दोस्तों, यहाँ पे दोस्तों बोलेगा कि यहाँ पे देख सकते हैं बोल रहा है कि ऑलरेडी ये UPI ID पहले से बना हुआ है, आपको कुछ यूनिक UPI ID बनाना है। तो दोस्तों यहाँ पे मैं दूसरा UPI ID यहाँ पे डाल दिया। अब दोस्तों यहाँ पे मैं प्रोसीड पे क्लिक करता हूँ, अगर दोस्तों अवेलेबल होगा तो यहाँ पे आपको ले लिया जाएगा, ठीक है। तो दोस्तों मैं यहाँ पे UPI ID डाल दिया हूँ। अब डालने के बाद नीचे में देखिए प्रोसीड पे आपको सिंपली क्लिक कर देना है। क्लिक पे जैसे ही क्लिक करेंगे आपके सामने यहाँ पे बोला जाए कि ये UPI ID आपका अवेलेबल है। अब दोस्तों आप अपने बैंक अकाउंट को ऐड कीजिए। तो दोस्तों यहाँ पे मैं bank of india का है तो bank of india का यहाँ पे मैं अपना बैंक अकाउंट सर्च कर लेता हूँ। चलिए दोस्तों यहाँ पे मैं लिखता हूँ bank of india. जैसे ही दोस्तों bank of india मैं लिखूंगा, यहाँ पर bank of india का ये आ जाएगा, बैंक आ जाएगा। उसके बाद दोस्तों उसको सेलेक्ट करें। जैसे कि दोस्तों मैं यहाँ पे बैंक ऑफ बैंक जैसे लिखा, bank of india का थर्ड ऑप्शन आ चुका है। मैं दोस्तों आपको इस पर क्लिक करके दिखाता हूँ। जैसे ही दोस्तों इस पर मैं क्लिक करूँगा, कुछ देर यहाँ पे मोबाइल नंबर वेरीफाई होगा तो आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा, जैसा कि दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं। अब दोस्तों मेरा मोबाइल नंबर ले लिया, मेरा नाम ले लिया और दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मेरा अकाउंट टाइप सेविंग दिखा रहा है। अब दोस्तों आपको करना क्या नहीं, देखिए ऊपर में एक सर्किल टाइप का बना हुआ है, इस पर आपको सिंपली सेलेक्ट कर लेना। उसको सेलेक्ट करेंगे जैसे ही दोस्तों आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। चलिए मैं यहाँ पे सेलेक्ट कर लेता हूँ। सेलेक्ट करने के बाद नीचे में देखिए प्रोसीड का ऑप्शन दिखाई देगा। इस सिंपली इस प्रोसीड के ऑप्शन पे आपको सिंपली क्लिक कर देना है। जैसे दोस्तों प्रोसीड पे ऑप्शन पे आप क्लिक करेंगे आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। अब दोस्तों आपको करना क्या, नीचे में देखिए एक ओके का ऑप्शन दिखाई देगा, तो सिंपली इस ओके के ऑप्शन पे आप क्लिक करेंगे। जैसे दोस्तों ओके के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे आपके bank of india का mobile banking का यहाँ पे UPI Registration हो गया और दोस्तों यहाँ पे यूपीआई क्रिएट भी हो जाएगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं सक्सेस दिखाई दे दिया और दोस्तों बोल रहा है कि आपका UPI ID क्रिएट सक्सेसफुली दिखाई दे दिया है। अब दोस्तों आपका जो भी UPI ID आप बनाए होंगे यहाँ पे शो करेगा, आपका अकाउंट नंबर यहाँ पे शो करेगा। और दोस्तों यूपीआई से आप किसी को भी एक दिन में कितना पैसा ट्रांसफ़र कर सकते हैं यहाँ पे मैक्सिमम लिमिट बताया गया है। तो दोस्तों यहाँ पे मैं बता देता हूँ, यहाँ पे आप एक दिन में यूपीआई से अगर आप UPI Registration कर लेते हैं, UPI ID बना लेते हैं, तो दोस्तों एक दिन में आप यूपीआई से एक लाख रुपया ट्रांसफ़र कर सकते हैं। और जिस डेट को यहाँ पे UPI ID बनाएंगे वो डेट आपको यहाँ पे शो करेगा। अब दोस्तों आपको करना क्या है, ऊपर में देखिए क्रॉस का ऑप्शन दिखाई देगा, क्रॉस के ऑप्शन पे आपको सिंपली क्लिक कर देना है। जैसे ही क्रॉस के ऑप्शन पे आप क्लिक करेंगे आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। अब दोस्तों मैं आपको बताता हूं कि UPI ID मैंने क्रिएट कर लिया है। अब UPI ID से मैं किसी को पैसा ट्रांसफ़र कैसे करूंगा, क्यूआर कोड स्कैन करके कैसे पैसा ट्रांसफ़र करूंगा और दोस्तों किसी को भी डायरेक्ट बैंक अकाउंट में कैसे पैसा ट्रांसफ़र करूंगा, सब चीज़ मैं इस video में बताने वाला हूं। तो सबसे पहले आपको करना क्या है, यहाँ पे मैं UPI ID के थ्रू पैसा ट्रांसफ़र करूंगा। तो यहाँ पे पे का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, इस पर आप सिंपली क्लिक करेंगे। अब जिसको भी पैसा ट्रांसफ़र करना चाहते हैं उसका UPI ID यहाँ पे डाल देंगे। ऑप्शन में यहाँ पे UPI ID से पैसा ट्रांसफर कर सकते हैं। दूसरे ऑप्शन में यहाँ पे दोस्तों अकाउंट नंबर IFSC कोड डालकर यहाँ पे पैसा ट्रांसफर कर सकते हैं सीधे बैंक अकाउंट में। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे कॉन्टैक्ट नंबर के थ्रू आप पैसा ट्रांसफर कर सकते हैं, मोबाइल नंबर के थ्रू। तो यहाँ पे दोस्तों मैं UPI ID के थ्रू पहले पैसा आपको ट्रांसफर करके दिखाता हूँ, उसके बाद अकाउंट नंबर के थ्रू मैं पैसा ट्रांसफर करके दिखाने वाला हूँ। तो यहाँ पर दोस्तों मैं UPI ID पे मैं क्लिक किया। अब दोस्तों मैं योनो SBI का जो UPI ID होता है वो UPI ID मैं डाल देता हूँ, यानी कि स्टेट bank of india का जो UPI ID मेरा है वो मैं डाल दिया। अब दोस्तों आपको करना क्या, नीचे में देखिए वेरीफाई का ऑप्शन दिखाई देगा, पहले आपको वेरीफाई करना पड़ेगा। तो सिंपली इस वेरीफाई पे ऑप्शन पे आप जैसे ही क्लिक करेंगे आपका यहाँ पर UPI ID वेरीफाई आएगा। अगर दोस्तों आप सही डालें तो आपका पूरा डिटेल आ जाएगा, आपका नाम आ जाएगा, UPI ID आ जाएगा। अब दोस्तों आपको यहाँ पे करना क्या है, प्रोसीड का ऑप्शन दिखाई देगा, प्रोसीड पे आपको सिंपली क्लिक करना है। जैसे ही प्रोसीड पे क्लिक करेंगे अब आपका नाम आ जाएगा, जिसको भी पैसा ट्रांसफर कर रहे हैं उसका नाम आ जाएगा, UPI ID आ जाएगा। अब दोस्तों जितना भी पैसा ट्रांसफर करना चाहते हैं वो अमाउंट आपको यहाँ पे डालना पड़ेगा। तो चलिए मैं यहाँ पर अपना अमाउंट डाल देता हूँ। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे ये सर्किल बना हुआ है, यहाँ पर आपको रिमार्क में कुछ डालना पड़ेगा। तो चलिए मैं यहाँ पर रिमार्क में डिपॉजिट लिख देता हूँ, डिपॉजिट आप भी लिख सकते हैं, ठीक है। उसके बाद दोस्तों आपको करना क्या है, नीचे में आपको पे का ऑप्शन दिखाई देगा, पे नाउ, इस ऑप्शन पे आपको सिंपली क्लिक कर देना। चलिए दोस्तों यहाँ पे मैं पे नाउ पे ऑप्शन पे मैं क्लिक करता हूँ। जैसे दोस्तों पे नाउ पे ऑप्शन पे क्लिक करेंगे आपको यहाँ पे कंफर्मेशन मांगा जाएगा तो सिंपली आपको सब चीज़ सही है तो दोस्तों आपको करना क्या है, सिंपली नीचे में कंफर्म का ऑप्शन दिखा था, कंफर्म पे आपको सिंपली क्लिक कर देना है। जैसे ही कंफर्म पे क्लिक करेंगे यहाँ पे आपको यूपीआई पिन डालना पड़ेगा। यूपीआई पिन क्या है दोस्तों, जब आप यहाँ पे UPI ID क्रिएट कर रहे थे तो दोस्तों यहाँ पे आपको एप्लीकेशन सेट पिन आपको बनाने के लिए दिया दिया गया होगा, तो वही यूपीआई पिन आपको यहाँ पे डाल देना है। उसके बाद सही के निशान है नीचे में, इस पर आपको सिंपली क्लिक कर देना है। जैसे दोस्तों इस पर क्लिक करेंगे कुछ ही सेकंड में जिसको पैसा ट्रांसफर कर रहे हैं उसके अकाउंट में पैसा ट्रांसफर हो जाएगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं पेमेंट सक्सेसफुली दिखा दिया है। अब दोस्तों जितना भी पैसा ट्रांसफर किए यहाँ पे आपको दिखा दिया जाएगा। आपको मैं बता देना चाहता हूँ कि यूपीआई से एक दिन में आप एक लाख ट्रांसफर कर सकते हैं। अब दोस्तों जो भी आप यहाँ पे पेमेंट किए हैं, जितना भी पेमेंट किए हैं उसका यहाँ पे स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं, डाउनलोड करना चाहते हैं, डाउनलोड का ऑप्शन ऊपर में दिखाई देगा तो सिंपली डाउनलोड पे क्लिक करेंगे और दोस्तों यहाँ पे आपको परमिशन मांगा जाएगा तो परमिशन में आपको अलाउ कर देना है। उसके बाद दोस्तों आपका यहाँ पर स्क्रीनशॉट डाउनलोड हो जाएगा। यहाँ पे दोस्तों आपको देखिए बता दिया गया है, यहाँ पे मैं अच्छे से आपको दिखा देता हूँ, यहाँ पे आपको ब्लर आ रहा है तो मैं आपको अच्छे से दिखा देता हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हैं स्क्रीनशॉट डाउनलोड सक्सेसफुली यहाँ पे आपको दिखाई दे दिया गया है। तो दोस्तों इस तरह से आप अपने जो भी पेमेंट यहाँ पे किए हैं उसका यहाँ पे स्क्रीनशॉट भी यहाँ पे डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ पे देखिए दिखाई दे रहा है स्क्रीनशॉट डाउनलोड सक्सेसफुली। तो सिंपली आपको करना क्या है, ओके पे आपको सिंपली क्लिक कर देना है। अब दोस्तों आपको करना क्या है, यहाँ पे क्रॉस का ऑप्शन दिखाई देगा तो इस सिंपली इस क्रॉस के ऑप्शन पे आपको सिंपली क्लिक कर देना है। जैसे ही क्रॉस के ऑप्शन पे आप क्लिक करेंगे आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। इसी तरह से दोस्तों आप यूपीआई से पैसा ट्रांसफर कर सकते हैं, बैंक अकाउंट में डायरेक्ट पैसा ट्रांसफर कर सकते हैं, यूपीआई आईडी डालकर भी पैसा ट्रांसफर कर सकते हैं। अब दोस्तों यहाँ पे मैं क्यूआर स्कैन करके पैसा ट्रांसफर आप कैसे करेंगे उसके लिए दोस्तों यहाँ पे देखिए स्कैन एंड पे लिखा हुआ है, इस ऑप्शन पे आप जैसे ही क्लिक करेंगे उसके बाद दोस्तों जियो भी क्यूआर कोड को स्कैन करना चाहते हैं वो क्यूआर कोड आपको रख लेना है। उसके बाद स्कैन करेंगे, स्कैन करने के बाद जितना भी अमाउंट पैसा ट्रांसफर करना चाहते हैं वो अमाउंट आपको डालकर यहाँ पे पैसा ट्रांसफर कर सकते हैं। चलिए मैं यहाँ पे स्कैन एंड पे का ऑप्शन दिखाई दे, इस पर मैं क्लिक करता हूँ और दोस्तों जो भी आपको यहाँ पे क्यूआर कोड स्कैन करना है वो डाल देंगे। अगर दोस्तों आपके फ़ोन में है तो यहाँ पे देखिए स्कैन फ्रॉम गैलरी यहाँ पे लिखा हुआ है, इस पर आप क्लिक करेंगे, आपके फ़ोन में जो भी यहाँ पे क्यूआर कोड रखा हुआ है वो क्यूआर कोड को आपको यहाँ पे ले लेना है, ठीक है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको सेलेक्ट करना है। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ इतना अमाउंट यहाँ पे ट्रांसफर करना चाहते हैं वो अमाउंट आपको डाल देना है। उसके बाद यूपीआई पिन आपको डाल देना है। उसके बाद जिसको भी पैसा ट्रांसफर कर रहे हैं उसको यहाँ पे पैसा ट्रांसफर हो जाएगा जितना पैसा आप ट्रांसफर कर रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पे मैं दोस्तों यहाँ पे दस रुपये डाल दिया। अब दोस्तों यहाँ पे मैं रिमार्क में आपको डिपॉजिट लिख देना है, आप कुछ भी और लिख सकते हैं, मैं यहाँ पे डिपॉजिट लिख रहा हूँ। तो उसके बाद दोस्तों आपको करना क्या, नीचे में देखिए पे नाउ का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, रिमार्क में मैं डिपॉजिट लिख दिया। उसके बाद यहाँ पे पे नाउ का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, पे नाउ पे आपको सिंपली क्लिक कर देना है। जैसे ही पे नाउ पे क्लिक करेंगे यहाँ पे कंफर्मेशन मंगाया तो आपको सिंपली सही सब चीज़ सही है तो आपको सिंपली करना क्या है, कंफर्म पे क्लिक कर देना। उसके बाद जो भी आपका यूपीआई पिन होगा वो यूपीआई पिन आप डाल देंगे। उसके बाद सही के निशान पे नीचे में क्लिक करेंगे। उसके बाद दोस्तों आपको जिसको भी पैसा ट्रांसफर कर रहे हैं उसको यहाँ पे पैसा चला जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे मैं यूपीआई पिन डाल दिया। अब दोस्तों नीचे में सही का निशान ऑप्शन है, सही के निशान पे जैसे ही मैंने क्लिक किया अब दोस्तों कुछ ही सेकंड में यहाँ पे उसका पैसा ट्रांसफर हो चुका है। तो इस तरह से दोस्तों आप क्यूआर कोड स्कैन करके भी पैसा ट्रांसफर कर सकते हैं।
तो दोस्तों इस तरह से आप bank of india के mobile banking में आप यूपीआई Registration कर सकते हैं, यूपीआई क्रिएट कर सकते हैं और UPI ID के थ्रू किसी को पैसा ट्रांसफर कर सकते हैं एक दिन में एक लाख। और दोस्तों क्यूआर कोड स्कैन करके भी पैसा ट्रांसफर कर सकते हैं और बैंक अकाउंट में भी पैसे ट्रांसफर कैसे करेंगे वो भी दोस्तों मैं आपको बता दिया हूँ। अगर दोस्तों आप bank of india में अभी तक Registration नहीं किए mobile banking में तो आई बटन में video मिल जाएगी, video को देखकर बहुत ही आसानी से bank of india में mobile banking को आप चालू कर सकते हैं। I hope दोस्तों video पसंद आई होगी, video पसंद आई video को लाइक करें और दोस्तों चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें।